नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं शिवलिंग की पूजा में आपको ये चीज नहीं चड़ानी चाहिए इससे शिव जी रूड जाते हैं तो दोस्तों कौन सी चीज़े आए जानते हैं दोस्तों शिवलिंग शिव जी का ही साक्षात रूप मना जाता है विधी विधान से शिवलिंग का पूजन करने पर शिव जी प्रसन होते हैं और साथ ही सभी देवी देवताओं की किर्पा भी प्राप्त होती है शिव पुरान के नुसार शिवलिंग एक देवी शक्ती है जो यह हमारी सभी मनुकामनाएं पूर्ण करती है अमान नेता देवि देवताओं के विधिवत पूजन आधी काम नें वहे बहुत सी समरрост में शामिल की जाती है इंन शामर्गियों में हल्दी भी ॽामिल है हल्दी एक औशदी भी है और इसका उपयोग संदर प्रसादन में किया जाता है धार्मिक कारेों में भी हल्दी का महजपूर्ण स्थान है कई पूजनकार हल्दी के बिना पूर्ण नहीं माने जाते पूजन में हल्दी गंद और औशदी के रूप में उपयोग की जाती है ये शिव जी के अतिरिक सभी देवी देवताओं को अर्पित की जाती है हल्दी का एस्थरी सौंदर प्रसाधन में मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है शास्तोर के अनुसार शिवलिंग पूरुशत्व का प्रतीक है इसी वज़े से महादेव को हल्दी नहीं चड़ाई जाती जबकि जलादिगारी पर हल्दी चड़ाई जा सकती है क्योंकि इसे माता पारवती का रूप माना गया है दोस्तों मीद है आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी प्लीज दोस्तों हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद